एक शब्द है असहमत। तो स्टूडियो में असहमत को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या मतलब होता है असहमत का। देखिए, सहमत ना होने का अर्थ या भाव होता है असहमत, मतलब किसी बात पर, किसी चीज़ पर राजी ना होना, मुत्तफिक ना होना, मतलब असहमत होना। मतलब जिस पर किसी की समान राय ना हो, जो सहमत या राजी ना हो, मतभेद वाल रखने वाला, जिसकी राय ना मिलती हो, उसको हम असहमत बोलते हैं। इंग्लिश में असहमत का मतलब होता है disagree, differ, dissent, dissident, dissenting, differ from, dissent from and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं असहमत के। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि यह पहली बार नहीं है कि हम किसी मुद्दे पर असहमत हुए हैं। मतलब इंग्लिश में this is not the first time that we have disagreed on an issue. तो डिसअग्रीड मतलब असहमत हुए हैं। दूसरा एग्जाम्पल है, आप मुझसे असहमत हो सकते हैं, मैं बहस का स्वागत करता हूं। मतलब इंग्लिश में you may disagree with me, I welcome the debate. तो डिबेट का मतलब बहस, डिसअग्री का मतलब असहमत। ठीक है, तो मैंने अपने असहमत शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.